नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आज मैंने फिर से एक बार एनटीए के अधिकारी से बात करने की कोशिश की और उनसे मैंने चार सवाल पूछे। हालांकि मैंने देश के शिक्षा मंत्री से भी बात करने की कोशिश की, लेकिन उनसे बात नहीं हो पाई। हाँ, उनके ऑफिस में पंकज जी से ज़रूर मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि मैं एक बार एनटीए के अधिकारी से बात करूं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं, और उन्होंने ये भी आश्वासन दिया है कि शिक्षा मंत्री के कार्यालय से एनटीए के उच्च अधिकारी को जो है वो फ़ोन करके इसकी जानकारी ले ली जाएगी। दोस्तों, मेरे चार सवाल जो मैंने एनटीए के अधिकारी से पूछे, उनमें से सबसे पहला सवाल था सात सब्जेक्ट की डेट शीट के बारे में। जो सात सब्जेक्ट रह गए थे जिनके एग्ज़ाम एनटीए ने पीछे अभी जो बाकी एग्ज़ाम हुए उसके साथ नहीं कंडक्ट करवाए, उसकी डेट शीट और एग्ज़ाम डेट के बारे में थे, क्योंकि ये सात सब्जेक्ट ऐसे है जिनको पहले पोस्टपोन कर दिया गया था और अभी फिर से जो है उनकी डेट शीट जारी करके एनटीए ने उसको रीशेड्यूल कर दिया था। लेकिन नेक्स्ट डे ही जो इसका notice है वो यूजीसी और एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट से जो है हटा दिया गया था। मैंने ये भी पूछा कि क्या ये एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या इसी मंथ यानी दिसंबर में ही, दिसंबर 2021 में ही इसको करवाया जाएगा, जिसमें एनटीए के अधिकारी का कहना था कि एग्ज़ाम की आप चिंता ना करें, एग्ज़ाम इसी मंथ यानी दिसंबर 2021 में ही करवाया जाएगा और बहुत जल्द यानी इस वीक या मंडे तक जो है एनटीए कोई ना कोई पब्लिक notice जो है वो जारी करेगी, ऐसा एनटीए के अधिकारी ने मुझे इन्फॉर्मेशन दी। लेकिन फ्रेंड्स, मैं सच बताऊं तो एनटीए की किसी बात पे विश्वास करना आज थोड़ा सा मुश्किल हो गया है, क्योंकि पिछले डेढ़ साल से एनटीए जो UGC NET के एग्ज़ाम के साथ कर रहा है या स्टूडेंट्स के साथ कर रहा है, उस वजह से जो है एनटीए की किसी भी बात पे विश्वास करना थोड़ा सा मुश्किल है। और दूसरा सवाल फ्रेंड जो मैंने पूछा वो UGC NET के जो एग्ज़ाम हो चुके हैं उनकी आंसर कीज़ को लेकर था कि उनकी आंसर कीज़ जो है एनटीए वो कब तक उसको रिलीज़ करेगा या जारी करेगा। लेकिन इसके बारे में अगर मैं सच बताऊं तो एनटीए के अधिकारी का जो जवाब था वो थोड़ा सा सेटिस्फैक्ट्री नहीं था, मुझे उससे सेटिस्फैक्शन नहीं मिली, क्योंकि उन्होंने थोड़ा सा इसको गोल मोल करके कहा और उनका कहना था कि अभी जब तक सभी एग्ज़ाम नहीं हो जाते तब तक आंसर की एनटीए शायद जारी नहीं करेगा या जारी नहीं कर सकता। मेरे विचार से एनटीए को ऐसा नहीं करना चाहिए, सब्जेक्ट वाइज answer key है उसको जल्दी से जल्दी जो है वो जारी कर देना चाहिए, ताकि स्टूडेंट को पता लग सके कि आ, उनका जो net के एग्ज़ाम में उनके कितने मार्क्स बन रहे हैं, ताकि अगर वो कहीं ना कहीं लैक कर रहे हो तो उसको वो उस तैयारी को दोबारा शुरू कर सके, अपनी प्रिपरेशन को दोबारा शुरू शुरू कर सके। और दिसंबर 2021 जो 22 का साइकिल का एग्ज़ाम अभी होना है, जो रहा है, जिसकी नोटिफिकेशन आनी है, उसके लिए वो तैयारी कर सके। तीसरा मेरा सवाल था जो दिसंबर साइकिल 2021 के UGC NET की नोटिफिकेशन के बारे में था कि nta जो दिसंबर 2021 साइकिल की नोटिफिकेशन है उसको कब जारी करेगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट बार बार ये सवाल मुझसे पूछ रहे थे कि सर ugc net के जो नेक्स्ट एग्ज़ाम कब होएगा और उसके फॉर्म कब निकलेंगे। इस सवाल के जवाब में nta के अधिकारी का कहना था कि जनवरी लास्ट वीक या फरवरी के फर्स्ट वीक तक जो है वो दिसंबर साइकिल की नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएगी। लेकिन अभी तक फ्रेंड्स जो है वो पिछले जो एग्ज़ाम है सा, सात सब्जेक्ट के वो नहीं हो पाए हैं। पर जहाँ तक मुझे लगता है ये नोटिफिकेशन तभी जारी होगी अगर ये एग्ज़ाम टाइम से हो जाएगी और आंसर की जो है nta जारी कर देगा, या ओमिक्रॉन की जो तीसरी लहर जो कोविड का थर्ड वेरिएंट है उसका प्रकोप ना हो। तो फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन मुझे nta के अधिकारी से जो मिली थी वो मैं आप सभी स्टूडेंट के साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि nta और UGC ने एक जो पब्लिक notice जारी किया था जिसमें ugc net के सात सब्जेक्ट जिनका एग्ज़ाम 15 दिसंबर से 23 दिसंबर तक होना था, लेकिन इस notice में एग्ज़ाम डेट को जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया था और साथ ही जो डेट शीट है, नई डेट शीट उसको जारी कर दिया गया था रीशेड्यूल करके, जिसके अकॉर्डिंग जो एग्ज़ाम है वो 21 दिसंबर से 30 दिसंबर तक होना था। लेकिन नेक्स्ट डे ही वो notice जो है UGC की और nta की ऑफिशियल वेबसाइट से जो है उसको हटा दिया जाता है, उसको गायब कर दिया जाता है या उसको गायब किया जाता है। इस वजह से स्टूडेंट में जो है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था और एक निराशा थी, क्योंकि net के एग्ज़ाम को पिछले वन एंड हाफ ईयर से बार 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 इसको पोस्टपोन किया जा रहा है, बार बार उसको रीशेड्यूल किया जा रहा है। मेरे ख्याल सात या आठ बार इसको पोस्टपोन कर दिया जा चुका था या रीशेड्यूल कर दिया जा चुका था। तो साथियों मैं यही कहूँगा कि जहां हमने इतना लंबा इंतज़ार किया है, अब थोड़ा सा इंतज़ार हमें और भी करके देख लेना चाहिए। शायद nta आज या कल कोई ना कोई पब्लिक notice जो है वो जारी कर दे, जैसा कि nta के अधिकारी का कहना है कि एग्ज़ाम दिसंबर 2021 में ही होगा। हाँ, मैं ये ज़रूर मानता हूँ कि आज सत्रह दिसंबर हो चुकी है, ऐसे में आप सभी nta को ईमेल भेजकर अवगत करवाएं और मांग करें कि आपका एग्ज़ाम इसी मंथ करवाया जाए, क्योंकि अब जो सात सब्जेक्ट है उसके बहुत कम स्टूडेंट्स जो है वो रह गए हैं, क्योंकि जिन्होंने 2021 में जो अप्लाई किया था उनकी संख्या 10 लाख से भी ज़्यादा थी। तो फ्रेंड्स, अगर आप ugc net दिसंबर 2021-2022 के लिए पेपर वन की तैयारी करना चाहते हैं या पॉलिटिकल साइंस के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़ने के लिए खुद को मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रजिस्टर करवा सकते हैं। अपना नाम लिखकर, ऑप्शन लिखकर, पॉलिटिकल साइंस या पेपर वन या दोनों लिखकर भेजें। व्हाट्सएप नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आ, तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी सवाल हो, कोई भी सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करता हूं और आगे भी पूरी कोशिश करता रहूंगा। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।